दिल्ली में जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के कैंपस में कुछ साल पहले देश विरोधी नारे लगाने की खबर चर्चा में आई थी। इसके बाद एक नाम उभरकर सामने आया था, जो बाद में राष्ट्रीय राजनीति में छा गया। जी हां, यह नाम है कन्हैया कुमार का, जिनके अब CONGRESS में जाने की खबरें सुर्खियां बटोर रही हैं। खबरों की माने तो कन्हैया कुमार की मुलाकात CONGRESS सांसद और पार्टी के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी से हो चुकी है। CONGRESS सूत्रों के हवाले से ये खबर आ रही है कि पार्टी ने बिहार के विधानसभा चुनाव के दौरान कन्हैया कुमार से संपर्क किया था और उन्हें ऑफर दिया था, लेकिन तब बात नहीं बनी थी। अब कन्हैया कुमार ने पिछले दिनों राहुल गांधी से मुलाकात की। बिहार में CONGRESS जल्द ही अपने नए प्रदेश अध्यक्ष की घोषणा कर सकती है। इस घोषणा के बाद कन्हैया कुमार CONGRESS का दामन थाम सकते हैं। देखने वाली बात होगी कि CONGRESS के लिए कितने फायदेमंद साबित होंगे कन्हैया कुमार। आपको बता दें कि केंद्रीय मंत्री और भाजपा नेता गिरिराज सिंह ने बेगूसराय लोकसभा सीट पर भाकपा उम्मीदवार कन्हैया कुमार को 4 लाख से अधिक मतों के अंतर से हराया था। गिरिराज को बेगूसराय में डाले गए कुल बारह लाख सत्रह हजार वोटों में से छह लाख अट्ठासी हजार वोट प्राप्त हुए थे। वहीं जेएनयू छात्र संघ अध्यक्ष रहे कन्हैया कुमार को दो लाख अड़सठ हजार लोगों के वोट मिल पाए थे। अब ऐसे में देखना होगा कि अपने गढ़ में भाजपा के हाथों करारी हार का सामना करने वाले कन्हैया कुमार CONGRESS को कितना फायदा पहुंचा पाएंगे। कन्हैया कुमार अक्सर आपको अपने विरोधियों से दो-दो हाथ करते हमेशा टीवी डिबेट में नजर आ जाते हैं। कई बार वे भाजपा प्रवक्ताओं से इतने उलझ जाते हैं कि एंकर को संभालना पड़ता है। कन्हैया के चुनावी रैली में उन्हें सुनने के लिए भीड़ भी काफी जुट जाती है। जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के कैंपस में लगे विवादित नारों के मामले में कन्हैया कुमार सुर्खियों में आए थे। इसके बाद से ही देश के राजनीतिक गलियारों में उनकी चर्चा जोरों पर होने लगी थी। कन्हैया कुमार लगातार केंद्र सरकार के खिलाफ हल्ला बोलते हुए नजर आते हैं। बिहार के विधानसभा चुनाव की बात करें तो इसमें कन्हैया कुमार ने सीपीआईएम सीपीआई के लिए स्टार प्रचारक की भूमिका निभाई थी।